परमात्मा की मेर वरस्ती है, उसकी करपा वरस्ती है, तो ये छोटी छोटी चीजें अपने आप आ जाती हैं, जिनके पीछे हम दोड रहे हैं, लेकिन हम इनके पीछे दोड दोड करके, दोड दोड करके उस परमात्मा को भूल जाते हैं, जब हम उस परमात्मा को याद कि ये चीज़ें बिना मांगे आपके पास आएंगी, आप मना करोगे अपने आप आएंगी, क्योंकि ये परकरती का नियम है, जहां परमात्मा की पूजा होगी, जहां उसका ध्यान होगा, जहां सुम्रन होगा, और जहां धरम होगा, ये चीज़ें बुलानी नहीं पड़ती अपने आप सारी चीजें लाइन में आ करके खड़ी हो जाती हैं तो खोज किस चीज की करें सबसे पहले खोज करें गुरू की बिनागा गुरू की खोज किये परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती क्योंकि वही एक ऐसा होता है जो प्रमात्मा तक ले करके जाता है किस परकार से करें उन्हें तोलिए देखिए जीव देखिए सब्द देखिए सुरत देखिए अनुभव अभ्यास रास्ता मारग मंजिल ग्यान प्रमतत्तव और ये सब चीजें अनुभव के आधार के उपर होती हैं बीड देक करके कभी भी मत तोली अगर आप बीड को तोलने लगोगे बीड को देखने लगोगे लोगों से परेरित हो करके अरे उसने गुरू उसको बनाए मैं भी उसी को बनाऊँगा अगर इश्वरकार से करोगे तो आप इछड़ जाओगे आप फिर गुरू को नहीं होता है एक हाताब लोगों के हाथ में होता है तो वो तत्तव होता है जो जुडाओ कर देता है जो पुल की तरह से कारिय करता है जब उसकी खोज होगी वो मिलेगा कैसे अनंत अनंत जन्मुक्वे पुन्यों की आओ सकता होग इतना आसान नहीं होता क्योंकि आजकल गुरुओं की भरमार हो गई है सनसार के अंदर हर मोड के उपर हर चोग के उपर हर चोराहे के उपर हर गाऊ Fame हर शहर में पांट-पांट दस-दस वस्तर डाले हुए कोई काले रंगे कोई पीले रंके कोई गेरवेरंगे, सब तरहे के अनन्त अनन्त कोई दाड़ी बढ़ाए हुए, कोई जटाएं रखाए हुए क्योंकि हमारे संतों ने बोल दिया, वह पहले बोल करके जा चुके, कल्यूक में तो यही चलेगा, कल्यूक में यही होगा, कल्यूक का यही फर्वाव है कि वो जो ज्यादा तपस्वी लगेगा जो दो च्यार साल खड़ा हो गया ये लगेगा हाँ ये तो बहुत बड़ा गुरु हा रे बड़ा सिद्ध हो गया लेकिन आप अंदर में जाकोगे थोड़ा गहरे में जाओगे थोड़ा उन तक पहुंचोगे तब आपको ऐसास होगा अरे कहा पहुंचा हुआ इन्होंने तो दो कदम भी नहीं उठाया इन्होंने तो एक कदम भी नहीं आगे बड़ा ये तो वहीं का वहीं खड़ा है जब आप उसके अंदर में देखोगे जाकर के करोद से बरा हुआ होगा अगनी से बरा हुआ होगा वो खुद भी जल रहा होगा द जिसके अंदर जितना ज्यादा करोध है, जिसके अंदर जितनी ज्यादा इरिशा है, जिसका मन ए संतूष्ट है, जो खुद ही तरप्त नहीं, वो दूसरे को, जिसके पास खुद का जल नहीं, जिसकी खुद की प्यास बुजी हुई नहीं है, वो दूसरे की प्यास कैसे बु कुड़ी हुई है वो इस ब्रह्म को कैसे समझ पाएगा वो इस अंशार के अंदर जो फैली हुई आत्मा हैं को कैसे समझ पाएगा वो जो रोम रोम में रमन करने वाला परमात्मा है वो उसको कैसे अनुभाव कर पाएगा वो इस परकरती में कैसे अनुभाव कर पाएगा उस केश अगर काट दिये तफश्या चली जाएगी यह मात्तर भरम है सब कुछ और जो इसको जानते हैं जो समझते हैं जो इस विशे के जानकार हैं जिन्होंने उस प्रम्तत्तव को पा लिया जिसकी पहचान कर ली जिसके दर्शन हो गए जिसका अनुभव हो गया जो उसमें खो गए उन्हें आवशक्ता नहीं रहती तो मीरा हीरा टांग करके निकल गई कि ये महल बनवा लेना कह करके वो तो निकल गई बहुत दिनों बाद फिर चकर लगा कि गुरू जी के दर्शन करके आती हूं मिलके आती हूं अब तब तो महल बना लिया होगा वो हीरा वहीं हुआ हुआ मिला उन्होंने कहा रे गुरू जी ये क्या किया आपने अभी तक कुछ किया नहीं महल बना लेते लोग कहते हैं मीरा का गुरू गरीब है उन्होंने कहा कि लोगों को पता नहीं मीरा का गुरू कितना अमीर है संतों के पास ऐसी कौन सी दोलत होती है जो ये बो पर खरीदी जा सकती ऐसी कौन सी चीज होती है जो यह बोलते हैं कि ये तो सब कुछ दातार हैं को देने के उपर आजाएं तो कुछ भी दे देते हैं जीवन मुक्ति से बड़ा इस संसार में कोई इस से बड़ा कुछ उपारह नहीं हो सकता संसार के लिए क्योंकि एक जीव को भी अगर वहां तक पहुचा दिया जाए उस मंजिल तक ले जा करके छोड़ दिया जाए उस मंजिल पर पहुचा दिया जाए और वहां उसकी जलक करा दी जाए उसकी स्तीति वहां रोक दी जाए इस आत्मा की वहां तक चड़ाई करा दी जाए यह संसारी कुश्ट्वें, इनकी क्या गिन्ती है वहाँ, वहां कोई पूछने वाला नहीं, क्योंकि अनंत अनंत लोक हैं, आपने चोदह भुवन सुने होंगे, और तीन लोक सुने होंगे, इस पिंड के अंदर अनंत तारे कि एक 108 बर्मांड सुने होंगे यह जब आकास गंगा के अंदर देखोगे अभी एक खोज हुई मैं पढ़ रहा था नाशा ने एक तस्वीर जारी की कि यह मुस्कराता हुआ सूरज है सायद आप लोगों ने किसी ने देखी भी होगी कि यह मुस्कराता हुआ सूरज है कि उस कि आखे अलग से दिख रही चेहरा अलग से बना हुआ होट अलग से बने हुए आज यह नासा भी मानने लगी है कि नासा की सूर्य भी यह आखे दिख रही है यह फेश दिख रहा है कुछ एक्टिविटी हो रही है कुछ परवाव हो रहा है तो इसका यह अरत है कि हमारा सा पहुँचा है जहां पहुचना चाहिए था जहां हजारों साल पहले था जहां करोडों साल पहले था आप इतिहास देखो उठा करके राम के बारे में देखो श्रीकरशन जी के बारे में देखो अवतारों के बारे में देखो जीवन सहलियों के बारे में देखो हमारे पुरात किमुनियों ने लिखा है, जो उन्होंने बोला है, जो उन्होंने कहा है, वो आज सब कुछ साफ नजर आ रहा है, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहां तक हमारा साइश भी नहीं पहुंच पाया, पहुंच जाएगा, आज नहीं तो हजारों साल बाज पहुंच जाएगा, लाखों मानों के पास है कितना 20 वर्ष 50 वर्ष 100 वर्ष मुख्यता आयू जो मानी गई है 60 से 100 वर्ष की मानी गई है इसमें भी क्या होता है 20 वर्ष तो पढ़ने में निकल जाते हैं 10 वर्ष नोकरी डूंडने में निकल जाते हैं रूंडने में निकल जाते हैं कैरियर बनाने में निकल जाते हैं 20 वर्ष फिर साधी में निकल जाते हैं फिर अगले 10 वर्ष वो बचे बड़े करने में और लालन पालन में धन संपता इकठा करने में आगे का जीवन सुरक्षित करने में फिर क्या बचा फिर रोगी शरीर और साथ में कोई नहीं, अकेले छट पटाते रहो, दोड़ते रहो, भागते रहो, चीखते रहो, डिपरेशन में चले जाओ, कुछ लोग अतमत्या तक चले जाते हैं, कुछ लोग ऐसे ही खो जाते हैं, कुछ लोगों का जीवन ऐसे ही खतम हो जाता है, आज आप संसार की देखो क्या हालत हो गई है